Hello students, how are you? Hope you all are well. कल मैंने आपको फिफ्थ क्लास के कुछ Gk questions करवाए थे, टेन Gk questions. आज हम नेक्स्ट टेन Gk questions करेंगे। मैं आशा करती हूँ कि कल जो मैंने करवाया था वो आपने राइट डाउन भी कर लिया और लर्न भी कर लिया है। आज नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which is the highest mountain in the world? कि दुनिया में सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है, कौन, सबसे बड़ा पर्वत कौन सा है? ये है माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट दुनिया का सबसे बड़ा पर्वत है और ये नेपाल में सिचुएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which planet is known as the red planet? कि ऐसा कौन सा ग्रह है, ऐसा कौन सा प्लेनेट है जो रेड प्लेनेट के नाम से जाना जाता है, कि लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है? वो है मार्स। मार्स होता है मंगल ग्रह, कि मंगल ग्रह को रेड प्लेनेट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which two parts of the body continue to grow for your entire life? कि हमारे शरीर में, हमारी बॉडी में ऐसे कौन से दो पार्ट होते हैं जो हमारी पूरी इंटायर लाइफ, पूरी ज़िंदगी में बड़े होते रहते हैं, कभी भी उनकी ग्रोथ जो है वो रुकती नहीं है। ऐसे बहुत से पार्ट्स होते हैं हमारी बॉडी में जो एक मैक्सिमम एज के बाद, लिमिटेड एज के बाद बढ़ना बंद हो जाते हैं। जैसे हमारी हाइट है तो मैक्सिमम वो एटीन एज तक बढ़ती है, फिर उसके बाद में हाइट जो है वो बढ़ना बंद हो जाती है। पर दो पार्ट्स ऐसे होते हैं जो हमारी पूरी लाइफ में बड़े होते रहते हैं, उनकी ग्रोथ रुकती नहीं है। वो है नोज़ और ईयर्स, कि हमारे नाक और कान जो है हमारी पूरी ज़िंदगी में बढ़ते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the four metropolitan cities of India. कि भारत में चार मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ जो है, महानगर जिनको बोलते हैं, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ होते हैं महानगर शहर की, महानगर ऐसे कौन से हैं उनके नाम बताओ। तो वो हैं मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और दिल्ली। ये चार इंडिया के महानगर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the boiling point of water? कि पानी का बॉइलिंग पॉइंट क्या है, कि कौन से टेम्परेचर पर पानी जो है वो उबलना शुरू कर देता है, बॉयल होना शुरू हो जाता है, तो वो है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड की। जब पानी को गर्म करते हैं तो जब उसका टेम्परेचर जो है वो हंड्रेड डिग्री तक पहुंच जाता है तो वो उबलना शुरू कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the first female Indian astronaut. की भारतीय महिला, पहली भारतीय महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी, अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो वो थी कल्पना चावला। नेक्स्ट है, who was the first Indian to go to space? की अंतरिक्ष में जाने वाला पहला भारतीय कौन था, उसका नाम क्या था? वो था राकेश शर्मा। की राकेश शर्मा जो थे भारत की तरफ से अंतरिक्ष में जाने वाले पहले अंतरिक्ष यात्री थे। नेक्स्ट है, हु इन्वेंटेड द टेलीफोन? की टेलीफोन का आविष्कार किसने किया है? तो अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which acid is found in lemon? कि नींबू में कौन सा एसिड पाया जाता है, लेमन में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो वो होता है सिट्रिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the full form of news? की न्यूज़ की फुल फॉर्म क्या है? तो वो ये है नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ, ये न्यूज़ की फुल फॉर्म है। तो ये थे आज के टेन Gk questions.
आपको ये राइट डाउन भी करने हैं, यही आपका होमवर्क है। राइट डाउन भी करने हैं, इनको लर्न भी करना है। आपको इनका जो, इनकी जो पिक है, इसका इमेज है, वो आपको ऐप पर उपलब्ध करवा दिया जाएगा। Thank you.